गोरगपूर जिले में शुक्रवार को 41 नए कुरूना संक्रमित मरीज मिले हैं जिसमें सहरी छेतर में 22 कुरूना संक्रमित मरीज मिले हैं जबकि ग्रामीर छेतर में 18 कुरूना संक्रमित मरीज मिले हैं अनिधाना छेतर में एक कुरूना संक्रमित मरीज मिले हैं वहीं बियार 305 लोग स्वस्थ हो चुके हैं जबकि एक्टिव केस 883 हो गए हैं इस संबंद में सियमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने लोगों से विसेश और धानियों को बरतने की अपील भी की है दोगज की दूरी मास्क है जरूरी सामाजी दूरी का करेपालन अपने और अपने परिव को बनाए स्वस्थ और सुरक्षित सियमो डॉक्टर सुधाकर पिशाद पांडे ने बताये कि जिमारी से बचने के लिए विसेश सतरक्ता बरतनी होगी और लोगों को भीरभार से बचते हुए मास्क का इस्तमाल करना होगा जब तक की कोरोना की वैक्सिन सभी को लग नहीं की जाती तब तक मास्की सबसे बड़ा हतियार है